इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Wexcare Vitamin E Softgels एक आहार अनुपूरक है जो विटामिन ई की एक केंद्रित खुराक प्रदान करता है, एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट जो समग्र स्वास्थ्य और कल्याण को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। प्रत्येक कैप्सूल में प्राकृतिक रूप में शुद्ध विटामिन ई होता है जो विभिन्न शारीरिक कार्यों के लिए कई लाभ प्रदान करता है। ये प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन करता है, कोशिकाओं को ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाने में मदद करता है, स्वस्थ त्वचा और बालों को बढ़ावा देता है और हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करता है। कैप्सूल को निगलना आसान है और विटामिन ई का पर्याप्त सेवन सुनिश्चित करने के लिए सुविधाजनक दैनिक पूरकता की अनुमति देता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, प्रतिरक्षा प्रणाली के कार्य में सहायता करता है और शरीर को विभिन्न बीमारियों और संक्रमणों से बचाता है। दो, त्वचा के प्राकृतिक अवरोधक कार्य को मजबूत करके त्वचा की नमी को बनाए रखने में मदद करता है और त्वचा को हाइड्रेटेड और कोमल रखते हुए पानी की कमी को रोकने में मदद करता है। तीन, एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में विटामिन ई त्वचा को मुक्त कणों और ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाता है, जो समय से पहले बूढ़ा होने में योगदान कर सकता है। ये झुर्रियों, महीन रेखाओं और उम्र के धब्बों को कम करने में मदद करता है, जिससे रंगत और अधिक युवा हो जाती है। चार, इसमें फोटोप्रोटेक्टिव गुण होते हैं और ये त्वचा को हानिकारक यूवी किरणों से होने वाले नुकसान से बचाने में मदद कर सकता है। पाँच, ऊतक की मरम्मत और पुनर्जनन को बढ़ावा देकर निशान और घावों के उपचार में सहायता करता है। छह, विटामिन ई बालों के रोमों को पोषण देता है और खोपड़ी में रक्त परिसंचरण में सुधार करता है, जिससे बालों के स्वस्थ विकास को बढ़ावा मिलता है। सात, ये बालों के टूटने, दोमुंहे होने और रूखेपन को रोकने में मदद करता है, जिसके परिणामस्वरूप बाल मजबूत, चमकदार और चमकदार बनते हैं। आठ, सूजन को कम करके और जलन को शांत करके खोपड़ी को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। नौ, ये रूसी और खुजली जैसी खोपड़ी की स्थितियों को कम कर सकता है, बालों के विकास के लिए एक स्वस्थ वातावरण को बढ़ावा दे सकता है। दस, पर्यावरण प्रदूषकों और यूवी विकिरण से होने वाली क्षति से त्वचा और बालों की कोशिकाओं की रक्षा करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।